तेजस्वी यादव और Nitish kumar को विधानसभा अध्यक्ष विजय सिन्हा अब लग रहा है कि खुला चैलेंज दे रहे हैं और कह रहे हैं कि कल तो विधानसभा के अंदर जाकर विधानसभा अध्यक्ष की कुर्सी पर हम ही बैठेंगे। तो दूसरी तरफ जो सत्ता पक्ष के नेता हैं वह कह रहे हैं कि आप नहीं बैठेंगे। लेकिन सबसे बड़ी खबर इसमें की है कि विजय सिन्हा के खिलाफ जो अविश्वास प्रस्ताव तेजस्वी यादव के खेमे की तरफ से लाया गया था उसको खुद विजय सिन्हा ने ही खारिज कर दिया। यानी कि विजय सिन्हा को हटाने के लिए अविश्वास प्रस्ताव लाया गया। विजय सिन्हा ने कहा कि भाई यह तो अविश्वास प्रस्ताव नियम और कानून के खिलाफ है और विजय सिन्हा ने अपने खिलाफ लाया गया अविश्वास प्रस्ताव को अपने से ही खारिज कर दिया है। और अब कहा जा रहा है कि विधानसभा में भाजपा और जो जदयू तथा राजद है वो आमने सामने होगी, अब आमने सामने की लड़ाई होगी। तो कई लोग इसे संवैधानिक संकट भी करार दे रहे हैं। बाकी अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं Janta Junction. आज विधानसभा अध्यक्ष के विजय सिन्हा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। वहां पर मीडिया वालों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि हम अपने खिलाफ लाए गए अविश्वास प्रस्ताव को खारिज करते हैं और उन्होंने बताया कि हम खारिज इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वह जो अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है वो नियम और कानून के हिसाब से नहीं है, संसदीय नहीं है। विजय सिन्हा ने कहा कि हमारे ऊपर जो आरोप लगाया गया है वो ही हिसाब से नहीं है, वो नियम और कानून के मुताबिक नहीं है और इसीलिए हम इस अविश्वास प्रस्ताव को खारिज करते हैं, हम इसका प्रतिकार करते हैं। विजय सिन्हा की तरफ से लंबी बातचीत की गई और बातचीत करते हुए कहा गया कि हमारे ऊपर जो आरोप लगाए गए हैं वो बिल्कुल निराधार हैं और इन आरोपों के साथ हम अविश्वास प्रस्ताव का सामना नहीं करेंगे। और इसके बाद उन्होंने अविश्वास प्रस्ताव को खारिज कर दिया, जिसके बाद से अब कल क्या होगा इस पर सबकी नजर बनी हुई है। जदयू की तरफ से कहा गया है कि कल अध्यक्ष की कुर्सी पर आप नहीं बैठेंगे, तो विजय सिन्हा कह रहे हैं कि कल अध्यक्ष की कुर्सी पर हम बैठेंगे और हम ही सदन को चलाएंगे। और विजय सिन्हा तथा जदयू के जो विधानसभा उपाध्यक्ष हैं वो आमने सामने हो गए हैं। जदयू की तरफ से जो विधानसभा उपाध्यक्ष हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। उन्होंने कहा कि कल विजय सिन्हा अध्यक्ष पद की कुर्सी पर नहीं बैठेंगे, अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा होगी। तो विजय सिन्हा बोले कि अविश्वास प्रस्ताव तो खारिज कर दिया हमने, अब कोई अविश्वास प्रस्ताव नहीं, कल हम ही अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठेंगे और सदन को चलाएंगे। सबसे पहले सरकार का काम होगा और सबसे पहले बहुमत सिद्ध होगा। कुल मिलाकर अब बिहार में मामला फंस गया है। अविश्वास प्रस्ताव के जरिए माना जा रहा था कि विजय सिन्हा को हटाया जाएगा, लेकिन अब विजय सिन्हा लग रहा है कि तेजस्वी और Nitish kumar को खुला चैलेंज दे रहे हैं कि हमने अविश्वास प्रस्ताव खारिज कर दिया, अब आपको जो करना है वो कीजिए, आपको अगला जो कदम उठाना है वह उठाइए। और विजय सिन्हा ने तो मीडिया के आकर कह दिया कि हम इस्तीफा देने नहीं जा रहे हैं।
और इस्तीफा ना देने की बात बोलकर उन्होंने यह भी कह दिया कि अविश्वास प्रस्ताव को भी हमने खारिज कर दिया। आप समझिए कि विजय सिन्हा के खिलाफ तेजस्वी यादव के खेमे के विधायक अविश्वास प्रस्ताव लाते हैं, विजय सिन्हा अपने ऊपर लाए गए अविश्वास प्रस्ताव को खुद खारिज कर देते हैं और इसके बाद आकर कहते हैं कि हम इस्तीफा भी नहीं देंगे। अब फिलहाल माहौल पूरा गरमाया हुआ है। लोग कह रहे हैं कि अब विजय सिन्हा को कैसे हटाया जाएगा। कुछ लोग कह रहे हैं कि संवैधानिक संकट है बिहार में, अगर विजय सिन्हा इस्तीफा नहीं देते हैं और अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा नहीं होती है तब। बाकी अब देखना होगा कि कल सदन के अंदर क्या कुछ होता है, कैसे विजय सिन्हा को अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठने से रोका जाता है या क्या विजय सिन्हा अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठ पाते हैं। आगे जो कुछ जानकारी आएगी वो हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप जनता जंक्शन के साथ जुड़े रहिए, हम आप तक तमाम खबर तमाम जानकारी पहुंचाते रहेंगे। कैमरे के पीछे पीयूष खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।